हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। तो स्टूडेंट्स, इससे पहले हम एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स वाली यूनिट कर चुके हैं, ठीक है। तो इस सीरीज़ को हम आगे बढ़ाते हैं। तो आज की यूनिट हम करेंगे metal and non metal, metal and non metal, इसके ऑब्जेक्टिव टाइप हम करने वाले हैं। तो जो हरियाणा बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं तो खासकर ध्यान दें, क्योंकि साठ नंबर में से तीस नंबर जो हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के आने वाले हैं, ठीक है। तो तीस क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप के आएंगे। तो अब ऑब्जेक्टिव टाइप में क्या होगा, एमसीक्यू होंगे, फिल इन the blanks होंगे, ट्रू फॉल्स होंगे, ठीक है। तो उसी की प्रैक्टिस हम इस चैनल पर कर रहे हैं। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ठीक है। तो इस पर हम जितने भी हमारी यूनिट्स हैं उन सभी को प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, उन सभी की प्रैक्टिस करने वाले ऑब्जेक्टिव टाइप के, ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ सकें। तो स्पेशली जो हरियाणा बोर्ड के हैं भाई, जितने हरियाणा वाले बालक हैं भाई ध्यान दे लो, ठीक है, तुम्हारे काम की चीज़ है ये। तो इसमें जो ऑब्जेक्टिव टाइप है इस चैनल पर आप प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। Metal and non metal, metal and non metal means धातु और अधातु। तो पहला क्वेश्चन है, देखो भाई, पहला क्वेश्चन कहता है metal are lustrous, option B brittle, option C ductile, option D all of these. Means metal की प्रॉपर्टी क्या है, क्या लस्ट्रस हैं, ब्रिटल हैं, डक्टाइल हैं या ऑल ऑफ these. तो देखो भाई ये सारी ही प्रॉपर्टी एक मेटल के अंदर होती है, ठीक है। तो ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है, कि लस्ट्रस भी होती है, ब्रिटल भी होती है, डक्टाइल भी होती है, good conductor of heat and electricity भी वो होती है। उसके बाद देखो भाई, उसके बाद है आपका कि the most ductile metal is, कि जो मोस्ट डक्टाइल मेटल है वो आपको बताना है कौन सा है, ठीक है। जैसे मोस्ट डक्टाइल का मतलब क्या है, डक्टिलिटी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसमें हम मेटल्स की क्या बना सकते हैं, लंबी लंबी तारे बना सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो है डक्टाइल कौन सा है वो आपको बताना है। जैसे ऑप्शन है सोडियम है, पोटासियम है, गोल्ड है या सिल्वर है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा, इसका करेक्ट आंसर रहेगा जो है गोल्ड, ठीक है। तो gold is the most ductile metal, तो करेक्ट आंसर रहेगा भाई गोल्ड। तो आपको मालूम है कि एक ग्राम गोल्ड से दो किलोमीटर लंबी तार बनाई जा सकती है, ठीक है, दो किलोमीटर लंबी तार हम बना सकते हैं। तो मोस्ट डक्टाइल मेटल कौन है, गोल्ड है, ठीक है भाई। हिंदी में बोलते हैं तन्यता, तो सबसे ज़्यादा तन्यता किसकी होती है, सोने की होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the best conductor of heat. तो बेस्ट कंडक्टर कौन सा हीट का, ऑप्शन ए सोडियम है भाई, गोल्ड है, ऑप्शन सी सिल्वर है, ऑप्शन डी जिंक है, ठीक है। तो इसमें जो आपको जो है बताना बेस्ट कंडक्टर कौन सा है हीट का और हीट का, ठीक है। तो इसमें जो है आपका करेक्ट आंसर कौन सा होना चाहिए, सोडियम होना चाहिए, गोल्ड होना चाहिए, सिल्वर होना चाहिए, जिंक होना चाहिए। तो देखो जिंक इसमें सबसे अजीब लग रहा है बच्चों को, ठीक है, तो हो सकता है बच्चे जिंक कर दे, बट जिंक इसका करेक्ट आंसर नहीं है, तो silver is the correct answer, ठीक है। जो चांदी होता है भाई, सिल्वर का मतलब क्या है, चांदी, तो जो चांदी होता है वो गुड कंडक्टर होता है किसका, हीट का। और आपको बता दें कि जो चांदी होता है इसके साथ ही साथ वो गुड कंडक्टर होता है किसका, इलेक्ट्रिसिटी का भी। तो बेस्ट जो है कंडक्टर यही है इलेक्ट्रिसिटी का, तो हीट का भी यही है इलेक्ट्रिसिटी का। तो एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन हो गए। अगर हीट का आ जाता है बेस्ट कंडक्टर तो भी सिल्वर है, इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है तो भी सिल्वर है, ठीक है। तो एक ही में दो क्वेश्चन हो गए भाई आपके। उसके बाद देखो क्या कहता है, the poor conductor of heat are. अब बताना पुअर कंडक्टर कौन से हैं भाई हीट के, ऊष्मा के, ठीक है। लेड एंड मरकरी है, जिंक एंड कॉपर है, या फिर गोल्ड एंड सिल्वर है, या आयरन एंड मैग्नीशियम है। तो देखो इसके अंदर क्या कहता है कि आयरन एंड मैग्नीशियम, तो ये दोनों क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर तो नहीं होते, क्योंकि जो आयरन होता है, लोहा होता है, उसको अगर आप पकड़ते हो और एक साइड से गर्म करते हो तो कुछ देर के बाद आपका हाथ भी गर्म होने लग जाएगा। इसका मतलब वहाँ से क्या हुआ है, हीट कंडक्ट हुई है, तो ये तो हो नहीं सकता। गोल्ड एंड सिल्वर, तो सिल्वर जैसे हमने डिस्कस किया कि बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट तो सिल्वर ही है, तो ये पेयर भी नहीं हो सकता। जिंक और कॉपर भी नहीं हो सकता भाई। अब अपने पास क्या बचता है, लेड एंड मरकरी। तो लेड एंड मरकरी क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं भाई हीट के, ठीक है। लेड एंड मरकरी क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं हीट के। अब देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the best conductor of electricity is. आपको बताना है कि बेस्ट कंडक्टर कौन सा है इलेक्ट्रिसिटी का। अभी अभी डिस्कस किया है, क्या जिंक है, आयरन है, गोल्ड है, सिल्वर है। तो देखिए जिंक तो नहीं है, आयरन भी नहीं है, गोल्ड भी नहीं है, तो क्या बचता है, सिल्वर। तो सिल्वर बेस्ट कंडक्टर है भाई इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है। अगर भाई किसी बच्चे को किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो देखो बेझिझक होकर के कमेंट कर सकता है, ठीक है। कमेंट में आप पूछ लो, आपको आपका जवाब मिल जाएगा, ठीक है। अगर किसी बच्चे को, किसी स्टूडेंट को जो है दिक्कत है तो इसको आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर लो अपने दोस्तों तक, ठीक है। इसको शेयर कर दो ताकि वो भी प्रिपेयर कर पाएँ, ठीक है। जो है लॉकडाउन में हो सकता है आप अच्छे से प्रिपरेशन ना कर पाए हों, तो अभी उसकी क्या कर लो, पूर्ति कर लो। तो चलिए भैया आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The metal which is found in liquid state. आपको बताना कि वो धातु जो लिक्विड स्टेट में पाई जाती है कौन सी है। Iron, option B copper, option C zinc, option D H G. H G का मतलब होता है मरकरी। वही क्या होता है, मरकरी। तो मरकरी एकमात्र धातु है जो किस में पाई जाती है, लिक्विड स्टेट में पाई जाती है। तो मरकरी इसका सही आंसर रहेगा भाई। हिंदी में आता तो पारा, हिंदी में पारा बोलते हैं इसको, ठीक है। तो जो पारा है या मरकरी है वो एकमात्र क्या है, ऐसी धातु है जो किस में रहती है, लिक्विड स्टेट में है। उसके बाद देखो भाई, अगर पूछ लेता कि ऐसी नॉन मेटल बताओ जो लिक्विड स्टेट में, यानी अधातु, तो कह देता कि अगर आपको नॉन मेटल पूछ लिया होता इसी क्वेश्चन पे कि भाई नॉन मेटल बताओ, तो क्या होता है इसका आंसर होता ब्रोमीन। क्या होता भाई, ब्रोमीन। तो ब्रोमीन क्या है कि एक ऐसी नॉन मेटल है जो लिक्विड स्टेट में पाई जाती है, तो ब्रोमीन उसका आंसर होता भाई, ठीक है। उसके बाद देखो अगला है the non metal that is found in liquid state. तो देखो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन हमने यहाँ पे डाल भी दिया है मैंने ये, ठीक है, कि नॉन मेटल कौन सा होगा जो लिक्विड स्टेट में है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, सल्फर है या ब्रोमीन है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, इसका करेक्ट आंसर है ब्रोमीन, ठीक है। तो bromine is the correct answer. बात समझ में आ रही है। तो ब्रोमीन क्या है भाई, ऐसी, ऐसी अधातु है जो लिक्विड स्टेट में पाई जाती है, तरल अवस्था में पाई जाती है।
उसके बाद देखो, the two metals which have very low melting point are, मतलब ऐसी दो धातु जिनका जो गलनांक है, मेल्टिंग पॉइंट है, वो बहुत ही कम है, आयरन एंड कॉपर। देखो आयरन जो है लोहा है भाई, आप उसको गर्म करते रहो क्या पिघलता है? नहीं पिघलता है, तो इसका मेल्टिंग पॉइंट तो लो नहीं है भाई। इसी प्रकार कॉपर है। अब देखो गोल्ड और सिल्वर, जो सोना होता है भाई, उसको गर्म करे जाओ तो क्या वो पिघलेगा? नहीं पिघलता। गर्म करने पर वो नहीं पिघलता, बहुत ज़्यादा तापमान आप दे दोगे तब जाकर पिघलेगा। सोडियम एंड पोटासियम, तो भाई देखो सोडियम और पोटासियम जो है इसमें करेक्ट आंसर इनका ये नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये तो पहले ही रिएक्शन कर जाते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? गैलियम एंड सीजियम, तो डी इसका करेक्ट आंसर है भाई। इनको आप हथेली पर रखोगे तो भी ये क्या हो जाते हैं, पिघल जाते हैं। तो इतने जो है इनका कम मेल्टिंग पॉइंट होता है कि हथेली पर रखने पर भी ये पिघल जाएंगे, तो डी इसका करेक्ट आंसर है भाई। आगे देखते हैं, the allotrope of carbon is, allotrope बताने कार्बन के, इनमें से ऑप्शन में से ग्रेफाइट है, ऑक्सीजन है, सल्फर है या गोल्ड है। तो देखो भाई गोल्ड एलोट्रोप नहीं है कार्बन का, ऑक्सीजन अलग है कार्बन से, सल्फर भी अलग है। तो ग्रेफाइट क्या है, इसका एलोट्रोप है कार्बन का। देखो कार्बन के दो एलोट्रोप होते हैं भाई, क्या होते हैं, दो एलोट्रोप होते हैं, कार्बन से दो एलोट्रोप बनते हैं। एक तो होता है ग्रेफाइट, ठीक है, ग्रेफाइट जो आप यूज़ करते हो कि इसके अंदर सेल होता है, सेल देखा होगा घड़ी वाला, तो उसके अंदर ग्रेफाइट होता है, जो आप बीच में देखते हो ब्लैक कलर का, वो ग्रेफाइट होता है। उसके बाद है इससे बनता है डायमंड, क्या बनता है, डायमंड। डायमंड का मतलब है हीरा भाई। तो जो डायमंड है वो भी किसका एलोट्रोप है, कार्बन का। तो दोनों एक ही से बनते हैं, कार्बन से जो है दोनों कार्बन से बनते हैं, ग्रेफाइट भी और डायमंड भी। अगला देखो भाई, द सॉफ्ट मेटल is, आपको बताना सॉफ्ट मेटल कौन सा है, lithium, sodium, potassium, all of these. तो देखिए लिथियम भी सॉफ्ट है, सोडियम भी सॉफ्ट है और पोटाशियम भी, तीनों ही क्या है, ये सॉफ्ट है। इतने सॉफ्ट होते हैं कि हम इनको क्या कर सकते हैं, एक चाकू से काट सकते हैं भाई इनको, ठीक है, एक चाकू से जो है इनको बीच से काट सकते हैं, तो इतने सॉफ्ट होते हैं ये। तो इसका डी करेक्ट आंसर है। आगे देखते हैं बच्चों, the oxide of metal are, अब बताना है कि जो ऑक्साइड होते हैं मेटल के वो कैसे होते हैं, ठीक है, एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, नन ऑफ these. तो इसका क्या करेक्ट आंसर होगा, जो ऑक्साइड होंगे मेटल के भाई वो बेसिक होते हैं। कैसे होते हैं, बेसिक होते हैं नेचर के अंदर। अगर नॉन मेटल पूछा होता, नॉन मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं वो कैसे होंगे, वो इसका उल्टा है, वो एसिडिक होते हैं। तो नॉन मेटल के तो भाई एसिडिक होंगे, ठीक है, और मेटल के कैसे होते हैं, बेसिक होंगे। अगला क्वेश्चन देखो, फिल इन the blanks है, आपको क्या करना है, रिएक्शन करनी है भाई ये पूरी। कहता है C U plus O two, ठीक है, तो राइट हैंड साइड क्या आएगा, तो देखो इससे क्या बनेगा, कॉपर ऑक्साइड बनेगा भाई, क्या बनेगा, कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा इससे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कॉपर ऑक्साइड। तो इससे क्या बनेगा, कॉपर जब ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगा तो कॉपर का क्या बनेगा, ऑक्साइड बन जाएगा। उसके बाद देखो भाई, give two example of amphoteric oxide. तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड के आपको एग्जाम्पल बताने हैं, कहता कोई दो एग्जाम्पल बताओ एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक का मतलब होता है उभयधर्मी। अब उभयधर्मी क्या होता है कि इनके ऑक्साइड कैसे होंगे भाई, एसिडिक भी होंगे और कैसे होंगे, बेसिक भी होंगे। तो एम्फोटेरिक वो सब्सटेंसेज होंगे, वो आपके जो है कंपाउंड होंगे जिनके नेचर जो है वो एसिडिक और बेसिक दोनों होगा। ऑक्साइड का जो नेचर है वो कैसा होगा, एसिडिक और बेसिक। तो इसमें दो हैं आपके, एक तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड और दूसरा जिंक ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम और जिंक के जो ऑक्साइड बनते हैं वो कैसे बनेंगे भाई, दोनों ही नेचर शो करते हैं, ये एसिडिक भी और बेसिक भी, इसलिए इनको बोलते हैं एम्फोटेरिक। क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक। तो इसमें जिंक ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड आ जाएगा। उसके बाद देखो भाई, बहुत आसान क्वेश्चन आ गया। कहता है which metal is stored in kerosene oil, की मिट्टी के तेल के अंदर भाई किस मेटल को आप स्टोर करा, हाँ आयरन को, जिंक को, सोडियम को या कॉपर को। देखो आपने लोहे को देखा है कभी कि उसको मिट्टी के तेल में हम रखते हो, मान लो मकान बनाते हैं तो लाकर हम जो है बाहर ही रखते हैं, उसको गली में रख देते हैं, तो इसको तो हम मिट्टी के तेल में नहीं रखते। जिंक है, जिंक को भी मिट्टी के तेल में नहीं रखते। कॉपर है, तांबा जो होता है उसको मिट्टी के तेल में नहीं रखते। तांबे की तार देखे होंगे आपने, तो क्या बच गया, सोडियम। तो सोडियम को मिट्टी के तेल में रखते हैं भाई, ऐसा क्यों है? देखो ऐसा इसलिए है कि ये बहुत शरारती है भाई, ठीक है, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है। अगर इसको बाहर छोड़ोगे तो ये क्या करेगा, रिएक्शन करेगा, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ मिलकर ये रिएक्शन करेगा और क्या लग सकती है, आग लग सकती है। अगर इसको आप पानी में रखो, इसको पानी में रखो तो भी क्या लगेगी भाई, आग लग जाएगी। तो ये पानी में भी आग लगा देता है, इतना शरारती है भाई ये। तो एलिमेंट में सबसे शरारती है ये सोडियम, पोटासियम, ठीक है। तो उसके बाद देखते हैं आगे, तो इसका सी करेक्ट आंसर था, ठीक है, तो सी इसका करेक्ट आंसर था भाई, सी क्या था, करेक्ट आंसर था इसका। आगे बढ़े, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the metal that don't react with oxygen are. तो कहता है कि वो आपको मेटल बताने हैं जो क्या नहीं करते भाई, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करते। तो पहला है आयरन और कॉपर, बिल्कुल करेंगे। आयरन क्या बनाएगा, आयरन का ऑक्साइड बना देगा F E two O three. Copper क्या करेगा, कॉपर भी ऑक्साइड बनाएगा भाई, ये तो अभिक्रिया करते हैं। उसके बाद देखिए ऑप्शन बी, ऑप्शन बी में क्या है, सिल्वर और गोल्ड। तो सिल्वर और गोल्ड के बाद में डिस्कस करेंगे, पहले देखो सोडियम और पोटासियम, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा अभिक्रियाशील है भाई, ठीक है, तो ये तो तुरंत अभिक्रिया करेंगे, जैसे ही सोडियम को ऑक्सीजन मिलेगी तो आग लग जाती है, अभी अभी मैंने बताया आपको। मैग्नीशियम एंड एल्यूमिनियम, तो ये भी रिएक्शन करेंगे। मैग्नीशियम क्या बनाएगा, ऑक्साइड बनाएगा एम जी ओ, ठीक है। एल्यूमिनियम भी क्या बनाएगा, ऑक्सीजन जो है ऑक्साइड बनाएगा भाई A L two O three, तो ये भी अभिक्रिया करेगा। लेकिन जो सोना और चांदी है भाई, जो सोना और चांदी है वो अभिक्रिया नहीं करते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है बी। देखो आपने जो सोना है जैसे आप खरीद कर लाते हो तो उसकी चमक है पाँच साल बाद भी वही रहेगी, ठीक है, दस साल बाद भी वही रहेगी, चमक उसकी फिक्की नहीं होती क्योंकि वो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करती। चांदी है वो भी बहुत कम अभिक्रिया करती है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करते, तो बी क्या है इसका सही उत्तर, सोना और चांदी, ठीक है भाई। उसके बाद देखो, उसके बाद है मेटल प्लस ओ, कि अगर हम मेटल के साथ क्या मिला दें, एच टू ओ को मिला दें, पानी के साथ अभिक्रिया करवाएं किसी धातु की, तो क्या बनते हैं, तो वही आपको लिखना है मेटल हाइड्रोक्साइड। क्या बनेंगे, मेटल के क्या बनेंगे, हाइड्रोक्साइड बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, हाइड्रोक्साइड बन जाएंगे। बात समझ में आ रही है भाई, ठीक है। तो उदाहरण मैं आपको दे देता हूँ, जैसे उदाहरण क्या देंगे इसमें, देखो जैसे सोडियम है, सोडियम एक धातु है, इसकी आप पानी के साथ अभिक्रिया करवाओ भाई, पानी के साथ अभिक्रिया करवाओगे क्या बनेगा, एन ए ओ एच। क्या बनेगा, N A O H. Sodium क्या होएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड इसमें बन जाएगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड इसमें बनेगा भाई। उसके बाद देखते हैं, आगे देखो, metal which don't react with H two O, यानी पानी के साथ जो अभिक्रिया नहीं करेंगे वो बताने हैं। तो पानी के साथ कौन अभिक्रिया नहीं करता? लेड अभिक्रिया करेगा, कॉपर अभिक्रिया करेगा, गोल्ड एंड सिल्वर क्या अभिक्रिया करेगा, या ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर। तो देखिए इसमें क्या है कि आपको बताना पानी के साथ कौन अभिक्रिया नहीं करता है। तो देखो पानी के साथ तो ये तीनों ही अभिक्रिया नहीं करेंगे, तो इसका क्या होगा, D is the correct answer, all of these, ठीक है, ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हुई, which gas is produced when metal react with acid. जब एसिड के साथ मेटल जो है रिएक्ट करते हैं तो कौन सी गैस निकलती है? तो मेटल ले लो सोडियम भाई, एसिड लेना है तो एसिड ले लो भाई एच सी एल। तो क्या निकलेगा इसके अंदर? देखो ये क्लोरीन है, ये तो सोडियम के साथ जुड़ जाएगा, क्या बना देगा? सोडियम क्लोराइड। ये खाने का जो नमक होता है वही आपका जो टाटा नमक लेकर आते हो घर, ठीक है, वो N A C L common salt बोलते हैं इसको। प्लस में कौन सी गैस निकलेगी? जो हाइड्रोजन है यहाँ पर, हाइड्रोजन की वजह से क्या निकलेगी? हाइड्रोजन गैस निकलेगी। यहाँ पर क्या निकलेगी? हाइड्रोजन गैस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए, तो हाइड्रोजन गैस निकलती है भाई जब भी मेटल किसके साथ अभिक्रिया करेंगे? एसिड के साथ, तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, the metal don't react to give H two gas with H N O three. कहता है वो मेटल बताना है जो रिएक्शन नहीं करते हाइड्रोजन गैस के लिए, किसके साथ? एच एन ओ थ्री के साथ, नाइट्रिक एसिड के साथ ये रिएक्शन नहीं करेंगे। क्या रिलीज करने के लिए? जो है हाइड्रोजन गैस रिलीज करने के लिए। तो sodium, potassium, iron, all of these, तो ये तीनों ही ऐसे हैं भाई, ठीक है, जो इसके साथ रिएक्शन नहीं करते हैं, ठीक है, इसके साथ रिएक्शन नहीं करते हैं। तो अब आप बोलोगे कि रिएक्शन कौन सा करेगा फिर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बताएंगे आपको। तीनों ही हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं करेंगे, किसके साथ? नाइट्रिक एसिड के साथ, ठीक है। क्योंकि ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि जो नाइट्रिक एसिड है ना वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ये ऑक्सीजन देता है दूसरे को, तो जैसे ही मान लो हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी तो ये ऑक्सीजन इसके साथ जुड़ जाएगी और क्या बना देगी? पानी बना देगी, जल बना देगी। इसलिए यहाँ पर इस ये अगर अभिक्रिया करेंगे तो यहाँ से वाटर निकलेगा, ना कि hydrogen gas. Hydrogen gas release नहीं होगी भाई यहाँ से, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है ये। अब the metal which react with dilute nitric acid are, जो डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ कौन से धातु हैं जो रिएक्ट करती हैं? मैग्नीशियम रिएक्ट करता है, मैग्नीज रिएक्ट करता है, दोनों रिएक्ट करते हैं, कोई भी रिएक्ट नहीं करता। तो इसका करेक्ट आंसर है भाई बोथ ऑफ these, magnesium और मैग्नीज दोनों ही अभिक्रिया करते हैं भाई किसके साथ? एच एन ओ थ्री के साथ, डाइल्यूट एच एन ओ three के साथ। उसके बाद क्या कहता है भाई, देखो H N O three is reducing agent, oxidising agent, both of these, none of these. तो देखिए इसमें क्या है कि नन ऑफ these तो नहीं होगा, बोथ ऑफ these भी नहीं होगा, तो एक ही चीज़ है, या तो ये रिड्यूसिंग एजेंट है, या तो ऑक्सीजन देता है या लेता है। अगर ऑक्सीजन दे रहा है तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, अगर दूसरे की ऑक्सीजन ले रहा है तो रिड्यूसिंग एजेंट। तो ये क्या काम करता है? ये काम करता है भाई ऑक्सीजन देने का, ठीक है। तो ये क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो बी इसका क्या है? करेक्ट आंसर है, ऑक्सीजन देने का ये काम करता है।
तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है भाई, बी करेक्ट आंसर। अगला देखो भाई क्या कहता है, रिएक्टिविटी सीरीज मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है रिएक्टिविटी सीरीज, इसको तो आपको छोड़कर नहीं जाना है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो है आपका अगर ऑप्शन टाइप नहीं आएगा तो कोई ना कोई आपको क्वेश्चन जरूर मिलेगा रिएक्टिविटी सीरीज के ऊपर बेस्ड, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या कहता है देखो, कौन सी सही है, ए सीरीज सही है जिसमें पोटासियम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है सोडियम से, सोडियम स्ट्रॉन्ग है कैल्शियम से, कैल्शियम स्ट्रॉन्ग है मैग्नीशियम से, या फिर सोडियम स्ट्रॉन्ग है पोटासियम से, पोटासियम स्ट्रॉन्ग है कैल्शियम से, कैल्शियम स्ट्रॉन्ग है मैग्नीशियम से, या सी इसका करेक्ट आंसर होगा कि सबसे स्ट्रॉन्ग मैग्नीशियम, फिर सोडियम, फिर पोटासियम, फिर कैल्शियम, या फिर फोर्थ होगा जिसमें कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, सोडियम है, या फिर जो है पोटासियम है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होएगा भाई, इसका करेक्ट आंसर आपको मिलेगा बी ऑप्शन, ठीक है, जिसके अंदर सबसे स्ट्रॉन्ग है सोडियम, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर बी नहीं होगा, सॉरी, इसका करेक्ट आंसर बी नहीं होगा, इसका देखो करेक्ट आंसर ए होएगा, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर क्या है कि आपकी जो रिएक्टिविटी सीरीज है वो क्या है, पोटासियम सबसे स्ट्रॉन्ग होता है, पोटासियम फिर सोडियम फिर कैल्शियम फिर मैग्नीशियम, ये आपकी रिएक्टिविटी सीरीज रहेगी। तो ए इसका करेक्ट आंसर भाई। आगे देखो मैंने रिएक्टिविटी सीरीज यहाँ पर दे रखी है, तो इस रिएक्टिविटी सीरीज को जो है आप पढ़ लीजिएगा एक बार कि सबसे स्ट्रॉन्ग कौन होता है। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि सबसे स्ट्रॉन्ग है पोटासियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, ये फिर मैग्नीशियम, फिर aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold. सबसे कम कौन है, सबसे कम गोल्ड है भाई, ये बहुत कम रिएक्शन करता है। सबसे स्ट्रॉन्ग कौन है, सोडियम, ठीक है। तो ये दो ध्यान रखनी है कि आपको सबसे कम गोल्ड है, सबसे ज़्यादा है सोडियम। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है the noble gases. आपको बतानी नोबल गैस। नोबल गैस का मतलब होता है उत्कृष्ट गैसेज जो किसी के साथ अभिक्रिया नहीं करती, जिनका आखिरी कक्ष पूरा होता है। ऑक्सीजन कोई नोबल गैस नहीं है भाई, इसका आखिरी कक्ष खाली रहता है। नाइट्रोजन भी नोबल गैस नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड भी नोबल गैस नहीं। तो हीलियम क्या है भाई, नोबल गैस है। हीलियम का जो कक्ष होता है वो क्या होता है, भरा होता है। हीलियम की अगर आप स्ट्रक्चर बनाते हो तो कैसे बनती है, ये मान लो इसका जो है न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है। उसके बाद इसका पहला ये कक्ष है भाई, यानी फर्स्ट ऑर्बिट है। फर्स्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो। कितने होते हैं, दो। तो फर्स्ट में कितने आ सकते हैं मैक्सिमम भाई, दो ही आ सकते हैं। तो इसका कक्ष भरा है कि नहीं भरा है, बिल्कुल भरा है। अगर कक्ष भरा है तो क्या ये अभिक्रिया करेगा, बिल्कुल नहीं करेगा। अगर किसी एलिमेंट का जो कक्ष है, जो ऑर्बिट है वो भरा है, वो अभिक्रिया नहीं करेगा, तो उसी को बोलते हैं नोबल गैस। क्या बोलते हैं, नोबल गैस। तो ये क्या है भाई, नोबल गैस है, उत्कृष्ट गैस है, ठीक है। इनर्ट गैस भी बोल देते हैं इसको। क्या बोल देते हैं, इनर्ट गैस। कि ये क्या है, इनर्ट है, निष्क्रिय है। इनर्ट का मतलब होता है निष्क्रिय भाई, तो इसको क्या बोल देते हैं, इनर्ट गैस। नोबल गैस बोलो, इनर्ट गैस बोलो, एक ही बात है, निष्क्रिय है ये, अभिक्रिया नहीं करेगी, रिएक्शन नहीं करेगी। अगला question, the non metal is, बताना है कि नॉन मेटल कौन सा है इसमें। सोडियम क्या नॉन मेटल है, फ्लोरीन नॉन मेटल है, पोटासियम है या मैग्नीशियम है। तो ये देखो तीनों ही मेटल हैं, तो बचता कौन है, फ्लोरीन। फ्लोरीन क्या है भाई, नॉन मेटल है। क्या है, नॉन मेटल है। ये देखो मेटल और नॉन मेटल की पहचान क्या है कि जो मेटल है वो इलेक्ट्रॉन देना पसंद करते हैं, इलेक्ट्रॉन को दे देंगे ये, तो क्या बना देंगे, पॉजिटिव आयन। और जो नॉन मेटल है वो इलेक्ट्रॉन लेंगे, क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन लेंगे और क्या बनेंगे, नेगेटिव आयन। ठीक है, तो मेटल पॉजिटिव आयन बनाते हैं, नॉन मेटल नेगेटिव आयन बनाएंगे। तो फ्लोरीन कैसा बनाता है, नेगेटिव आयन। ठीक है, क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होती है। उसके बाद देखते हैं the metal is, आपको बताना कि जो धातु है वो कौन सी है इसमें, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन और जिंक। तो जिंक क्या है भाई, धातु है। क्या है, धातु है। ऑक्सीजन धातु नहीं है, क्लोरीन धातु नहीं है, नाइट्रोजन भी धातु नहीं है। ऑल are non metal, है धातु है, सिर्फ जिंक एक धातु है इसमें। अगला देखो भाई, मैग्नीशियम प्लस क्लोरीन, तो ये अभिक्रिया करके क्या बनाएंगे, M G C L two बनाएंगे, एम जी सी एल बनाएंगे, M G two C L two बनाएंगे या M G C L three बनाएंगे। तो देखिए अगर आप इस अभिक्रिया को करेंगे तो ये क्या बनाता है, M G C L two. क्या बनाएगा, M G C L two बनाएगा। अब कैसे बनाएगा कि जो मैग्नीशियम होता है भाई वो दो के साथ जुड़ सकता है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन दे सकता है। कितने दे सकता है, दो। ठीक है, और जो क्लोरीन होता है वो कितने इलेक्ट्रॉन ले सकता है, एक लेगा। तो दो क्लोरीन को आना पड़ेगा। ठीक है, एक तो इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, एक इसको दे देगा, तो ये क्या बन जाएगा, M G C L two. तो अकेले ने ही दोनों को इलेक्ट्रॉन दिए हैं। ठीक है भाई, उसके बाद देखो भाई एन ए प्लस क्लोरीन यानी सोडियम प्लस क्लोरीन क्या बनेगा, N A C L two बनेगा, एन ए सी एल बनेगा, N A two C L three बनेगा या N A C L three बनेगा। तो जो सोडियम है भाई एक इलेक्ट्रॉन दे सकता है। ठीक है, तो क्लोरीन जो है, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है, तो यहाँ पर दो क्लोरीन है, दो क्लोरीन है तो कितने सोडियम के साथ जुड़ेंगे, दो के साथ जुड़ना पड़ेगा, क्योंकि सोडियम तो एक ही ले सकता है, तो दो के साथ जुड़ना पड़ेगा, ये इसके साथ अटैच, ये इसके साथ अटैच। तो इसमें क्या बन गया भाई, इसका करेक्ट आंसर रहेगा एन ए सी एल। क्या बनेगा, एक सोडियम एक क्लोरीन के साथ ही जुड़ पाएगा। ठीक है, इसकी वैलेंसी इतनी है, तो इसका करेक्ट आंसर है बी भाई। क्या है, बी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, बी इसका जो है करेक्ट आंसर है N A C L sodium chloride. इसको कॉमन सॉल्ट भी बोलते हैं, खाने का नमक जो आप घरों में किचन में यूज़ करते हो, कॉमन सॉल्ट। ठीक है, ये बोलते हैं इसको। देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, electrovalent ionic compound are soluble in. जो आयनिक कंपाउंड होते हैं या इलेक्ट्रोवेलेंट और आयनिक एक ही होते हैं भाई, वो किसके अंदर सोल्यूबल है, पेट्रोल के अंदर, डीजल के अंदर, या फिर वाटर के अंदर, या केरोसिन के अंदर। आपको बताना है किसके अंदर जो है घुलनशील है। तो देखो ये घुलनशील है भाई पानी के अंदर। जैसे इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड कौन सा है, नमक है। नमक एक क्या है भाई, आयनिक कंपाउंड है, पानी के अंदर घुल जाता है, लेकिन ये पेट्रोल के अंदर नहीं घुलेगा, डीजल के अंदर नमक नहीं घुलेगा, केरोसिन में नमक नहीं घुलेगा। तो आप इसको करके भी देख सकते हैं, ये पानी के अंदर घुल जाएगा। पानी के अंदर तो डेली ही करते हैं हम, किचन में यूज़ करते हैं। अब अगली अभिक्रिया करनी है भाई आपको, जिंक प्लस कॉपर सल्फेट क्या बनेगा, जिंक प्लस कॉपर सल्फेट। देखो जिंक ज़्यादा अभिक्रियाशील है किससे, कॉपर से, तो ये क्या करेगा, कॉपर को जो है हटा देगा, कॉपर को यहाँ से हटा देगा और क्या बन जाएगा, जिंक सल्फेट। क्या बन जाएगा, जिंक सल्फेट। कॉपर क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। क्या होएगा, बाहर। तो ये किसका उदाहरण है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का। ठीक है, विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का। तो इसमें होया क्या भाई कि यहाँ पर क्या हो गया, कॉपर की जगह तो जिंक आ गया और कॉपर को कर दिया बाहर, मतलब कॉपर की जो कुर्सी है उसके ऊपर कौन बैठ गया, जिंक बैठ गया। कॉपर कमज़ोर था उसको उठा करके भगा दिया। ठीक है भाई, तो उसके बाद देखो आपके जो है इतने ही क्वेश्चन थे इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट थे।
तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नहीं किया है अभी तक तो, ठीक है। और अपने संगी साथियों को शेयर कर दीजिएगा और बता दीजिएगा भाई आप इस चैनल से प्रिपेयर कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उसका जवाब मैं आपको कमेंट में दे दूंगा, ठीक है। अगर किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपका मोस्ट वेलकम है। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, और शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you students.